स्लाइड थोड़ी बड़ी है ना? हम्म। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास। रिवीजन क्लास शुरू हो रही है आज से, चार तारीख है आज। और इस्लामियत का तो पेपर आपका हो गया था मिड टर्म, उर्दू का आपका भी बाकी है। स्कूल खुलने पर मिड टर्म एग्ज़ाम फ़ौरन लिए जाएंगे, तो उसकी रिवीजन जो है हम कर लेते हैं। और इसके साथ साथ अच्छा रिवीजन जो है वो हम ओरल में वर्बली जो है हम एमसीक्यूज़ बेस्ड रिवीजन कर रहे हैं, ठीक है। एमसीक्यूज़ बेस्ड रिवीजन, जो जो सबक मैंने आपको दिए थे मिड टर्म में उर्दू के, जो जो सबक मैंने आपको मिड टर्म में दिए थे याद करने के लिए, हम एमसीक्यूज़ बेस उसका जो है रिवीजन कर रहे हैं। रिटन रिवीजन जो है सब्जेक्टिव तो हो नहीं सकता ऑनलाइन ना, तो हम इसको ऑब्जेक्टिव रिवीजन कर रहे हैं। और ये इस वीक जो है Monday to Friday revision week चलेगा। तो मेरे तो दो सब्जेक्ट होते हैं जिनमें से एक का पेपर हो चुका है और दूसरा पेपर बाकी है उर्दू का, तो मैं उसका अभी एक ही यूनिट ले रही हूँ मैं आपका, और वो भी उर्दू का, ठीक है। तो सबक हमने दिए थे आपको, जितने पढ़ाए थे उर्दू के और नज़में सबक वगैरह, उन सब का रिवीजन एमसीक्यूज़ बेस, ठीक है। अभी आप लोग जो है वो बुक्स वगैरह सब बंद कर दें, ऐसी सरप्राइजिंग टेस्ट है ये तो भी। जो जो आपसे सवाल पूछूंगी या एमसीक्यूज़ पूछूंगी वो आपको जवाब देने हैं। अपना माइक ऑन रखिएगा और जवाब दीजिएगा जो सवाल करूं, ठीक है। तो इसमें मिड टर्म के उर्दू के पेपर की भी तैयारी साथ साथ होती जाएगी और एमसीक्यूज़ की भी।
सबक आपके जो है पढ़ाए जो गए जो सिलेबस में शामिल हैं। अखलाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उम्मीद खुशी है, रिश्ता नाता है, नज़रिया पाकिस्तान अभी मैं नहीं पढ़ाया तो पहले मज़ामीन में से पहले जो पोर्शन है इसका मज़ामीन का, उसमें से सिर्फ तीन चैप्टर दिए थे मैंने, अखलाक नबी, उम्मीद की खुशी और रिश्ता नाता। उसके बाद अफसानों में से मैंने आपको दिया था असगरी ने लड़कियों का मकतब बिठाया, बूढ़ी काकी। ड्रामे में से शहीद और शहीद मैंने दिया था, फरहान बताइएगा, जो सिलेबस में जो अभी मिड टर्म का जो मैंने दिया था आउटलाइन, उसमें शहीद शामिल है?
No teacher.
नहीं शामिल है, ठीक है, तो शहीद को अभी हम नहीं लेते हैं उसका रिवीजन। फिर है डिस्ट्रिक्ट बोर्ड की डिस्पेंसरी भी नहीं था, वो बाद में पढ़ाया मैंने, और उसके बाद गालिब के खतूत था, ठीक है, वो मैंने वो पहले पढ़ा पढ़ चुके थे आप, वो दोनों खतूत गालिब के, वो भी मिड टर्म में शामिल थे। तो इनकी मैं कुछ एम सी क्यूज़ आपसे पूछ रही हूँ, वो मुझे आप जवाब देंगे जिससे पूछूंगी। सबक नंबर एक है मौलाना शिबली नोमानी का अखलाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मिक्सअप जो है वो तकरीबन जो है तीनों सबक में से, मज़ामीन के सबक में से अभी आपके एम सी क्यूज़ पूछ रही हूँ। Revision class is started today, four five six seven and eight, Monday to Friday. This week is revision week. Urdu के साथ साथ जो बाकी सब्जेक्ट्स हैं आपके वो भी रिवीजन क्लासेस हो रही हैं, तो रिवीजन क्लासेस लीजिए। स्कूल खुलते के साथ ही जो है वो मिड टर्म आपके शुरू हो जाएंगे विदाउट गैप। चलें मैं खाली जगह पूछने लगी हूँ, जिसको आएगा, जिसका नाम लूँगी वो मुझे बताएगा। ऑन रखिएगा अपना माइक और जल्दी से ज्वाइन करें। बाकी बच्चे पता नहीं क्यों नहीं आते हैं, क्या मसला है। कोई एग्ज़ाम इस साल तो होने हैं hundred percent, hundred percent. Prelims भी होंगे, मिड टर्म भी होंगे और फाइनली बोर्ड एग्ज़ाम भी मई में एक्सपेक्टेड हैं, मई की एंड में एक्सपेक्टेड हैं बोर्ड के इम्तिहान, ठीक है। और अप्रैल में जो है वो आपके प्रीलिम्स इंशाअल्लाह ताला होंगे और उसके बाद स्कूल खुलते के साथ ही मिड टर्म होंगे। तीन एग्ज़ाम आपको देने हैं, तैयारी उसकी शुरू कर दीजिए। ये तीन चार महीने हैं आपके बोर्ड के एग्ज़ाम की तैयारी के लिए। छुट्टियों को ज़ाया मत कीजिए, रिवीजन करते रहिए, पढ़ते रहिए। जो भी सिलेबस दिया था मिड टर्म का, हर सब्जेक्ट का, उसकी रिवीजन कीजिए ताकि आपको स्कूल खुलने के बाद कोई परेशानी ना हो और पेपर अच्छे से हो। मौलाना शिबली नोमानी का सवाल पूछूंगी, ब्लैंक्स पूछूंगी मैं आपसे, आपको जवाब देने। नंबर वन है, मौलाना शिबली नोमानी को किस मुल्क के सुल्तान ने तमगाए मजीदी अता किया था?
अवार्ड दिया था तमगाए मजीदी का, वो किस मुल्क के सुल्तान ने दिया था? आप बताइए। ताहा, ताहा जुबैरी, किस मुल्क के सुल्तान ने मौलाना शिबली नोमानी को तमगाए मजीदी अता किया? ताहा, बुक नहीं खोलिएगा, ये सब सरप्राइजिंग टेस्ट है, समझ लें, टेस्ट हो रहा है ये, रिवीजन टेस्ट। बुक्स नहीं खोलेंगे, बेईमानी नहीं करेंगे। फरहान।
टीचर मैं
जी टीचर।
जी फरहान, किस मुल्क के सुल्तान ने दिया था मौलाना शिबली नुमानी को तमगाए मजीदी?
तुर्की।
बिल्कुल सही जवाब है, तुर्की के सुल्तान ने दिया था मौलाना शिबली नुमानी को तमगाए मजीदी। सही है बिल्कुल। अच्छा एक और बात आपको बता दूं, अभी यहाँ पे मुझे ज्वाइन किया है सिर्फ फोर स्टूडेंट हैं जिन्होंने ज्वाइन किया है मुझे, फरहान है, फातिमा है, मुक़द्दस है और ताहा है। दूसरा आप लोग ये बता दीजिएगा जो भी कांटेक्ट में है कि ये जो मैं आपसे <clears throat> रिवीजन टेस्ट ले रही हूँ, ठीक है, इसमें bonus plus points mid term जब आपका होगा उर्दू का, आफ्टर स्कूल जब खुलेंगे तब, तो आपको ये प्लस बोनस इसमें 75 में से 5 भी हो सकते हैं और 10 भी हो सकते हैं नंबर्स। जो बच्चा मुझे बिल्कुल राइट आंसर देगा ईमानदारी के साथ, आप ईमानदारी मैं आप पर छोड़ती हूँ, ठीक है, बेईमानी नहीं करनी है, बुक्स नहीं खोलनी है, नोटबुक्स नहीं खोलनी है, बस एक तरह से ये सरप्राइजिंग टेस्ट है आपका, रिवीजन टेस्ट है, जिसके मार्क्स मैं इंक्लूड करूँगी आपके मिड टर्म के रिजल्ट में उर्दू के। इस्लामियत का तो हो चुका, ठीक है, उसकी तो हम सिर्फ एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस करेंगे जब इस्लामियात का मैं यूनिट लूँगी। अभी मैं पाँच दिन जो रिवीजन टेस्ट उसमें सिर्फ उर्दू की क्लास लूँगी, उर्दू की क्लास, और क्योंकि इस्लामियत का पेपर हो चुका है इसलिए रिवीजन क्लास उसकी सिर्फ एक क्लास होगी आपकी उर्दू की होगी, वो भी नौ बारह बज के बीस मिनट पे, ठीक है। उसमें एम सी क्यूज़ आपके उर्दू के और जो भी मुझे पेपर में मैंने लिया है, बनाया है, उसके हिसाब से मैं आपसे कुछ सवालात पूछूंगी। जो बच्चा मुझे ज़्यादा जवाब देगा, फ़ौरन देगा, और मुझे पता चल जाएगा कि उन्होंने किताब में से देख के नहीं दिया है, देर से दिया है तो किताब से देखा होगा वो, लेकिन ईमानदारी के साथ एज अ मुसलमान, ठीक है। इसके मैं आपको बोनस फाइव और टेन मार्क्स इंक्लूड कर दूंगी, मार्क्स परसेंटेज नहीं, मार्क्स, ठीक है। मिसाल के तौर पे आपने सेवेंटी फाइव का पेपर होगा उर्दू का, तो जब सेवेंटी फाइव में से आपने उर्दू में वैसे ही बहुत कटते हैं, अगर आपने लिए फिफ्टी फाइव नंबर लिए हैं, ठीक है, सेवेंटी फाइव में से आपने फिफ्टी फाइव लिए हैं, तो मैं प्लस फाइव बोनस पॉइंट्स या सेवन या एट, ठीक है, टेन मार्क्स तक इसके इंक्लूड हो सकते हैं। जो मिड टर्म की परसेंटेज बेहतर बनाने के लिए आपको जवाबात ये देने हैं और पूरी ईमानदारी के साथ। अभी मुझे जवाब दिया है फरहान ने, ठीक है। अच्छा अब दूसरा दूसरी एमसीक्यू मैं पूछ रही हूँ, ये बताइए बुक्स में से नहीं देखना है, बार बार मैं कह रही हूँ ये सरप्राइजिंग रिवीजन टेस्ट है, ठीक है? आपको नहीं पता मैंने क्या पूछना है, अचानक से मैं पूछ रही हूँ, इसका जवाब देंगे तो प्लस पॉइंट्स मिलेंगे। ये बताइए कि मौलाना शिबली नोमानी, अभी मैं जिसे पूछ रही हूँ मुक़द्दस, आपसे आपका टर्न है, आप बताइए कि मौलाना शिबली नोमानी ने नोमानी जो लफ्ज़ है अपने नाम के साथ इसका इजाफ़ा किया नोमानी, वो किससे अकीदत की बिना पर, कौन सी ऐसी मशहूर हस्ती थी जिनसे अकीदत की बिना पर नोमानी नाम का इजाफ़ा इन्होंने किया था अपने नाम के साथ? उस हस्ती का नाम बताइए मुक़द्दस।
नो टीचर मुझे नहीं पता।
No idea. Okay Fatima Aqeel, Farhan, अगर आपको आता है तो आप बताइए, आपके पॉइंट्स बढ़ बढ़ जाएंगे। फरहान, जो पढ़ते रहे हैं सबक।
नहीं टीचर मुझे भी नहीं पता।
नहीं मालूम, किसी को भी नहीं मालूम। देखें, नोमानी जो इजाफ़ा किया था मौलाना शिबली नोमानी ने अपने नाम के साथ, वो इमाम आज़म अबू हनीफ़ा नोमान बिन साबित, इमाम आज़म जो अबू हनीफ़ा जो थे, उनका नाम रियल नेम था उनका नोमान बिन साबित, तो उनसे अकीदत की बिना पर उन्होंने अपने नाम के साथ नोमान बिन साबित के नाम पे नोमानी का इजाफ़ा किया था मौलाना शिबली नोमानी ने। अभी ये तो किसी को नंबर नहीं मिले इसमें। एक और मैं पूछ रही हूँ, कुछ आसान भी होंगी, मुश्किल भी होंगी, प्रैक्टिस भी होगी, ठीक है, इसके अंदर और इजाफा भी होगा आपकी नॉलेज में। दूसरा ये एक ये बताइए मुझे कि मौलाना शिबली नोमानी ने एक बहुत मशहूर किताब जो आज भी बहुत शौक़ से पढ़ी जाती है, बहुत मशहूर किताब जो जो इनकी वजह शोहरत बनी थी, उस किताब का नाम क्या है? फ़ातिमा अकील, उस किताब का नाम क्या है जो मौलाना शिबली नोमानी ने लिखी थी और जो उनकी वजह शोहरत भी बनी और आज भी वो बहुत मशहूर किताब है और पढ़ी जाती है, उस किताब का नाम क्या है? फ़ातिमा अकील और ताहा, आप दोनों से सवाल है ये। दोनों को नहीं आ रहा। जब मैं सबक समझा रही होती हूँ ना, तो सबक को मैं बार बार एक चीज़ समझाती हूँ, एक चीज़ बार बार बोलती हूँ। जब मैं सबक समझा रहे हो ना, तो बिल्कुल बहुत ध्यान से एक एक लाइन को, एक एक लफ्ज़ को सुनना और महफूज करना है अपने दिमाग में, क्योंकि उर्दू ऐसी ज़बान है जो हम खुद से भी उसके जवाब लिख सकते हैं, बशर्त ये कि हमने समझा हुआ हो। सबक समझा हुआ नहीं होगा तो रट्टू तोते की तरह रटना, और एक समझ लो लिखा हुआ आपके पास चीज़ आप रट रहे हो और उसके बाद लिख कर आ जाते हो, तो ये कोई इल्म में इजाफा नहीं हुआ।
ये इल्म इजाफ़ा नहीं होता। नॉलेज को हासिल करना और दिमाग में महफूज करना इल्म इजाफ़े का सबब बनता है। ये समझाया था जिसने ये सबक पहला जिसने समझाया होगा आपको, मैंने ये सबक आपको नहीं पढ़ाया था। बहुत मशहूर किताब है, ये अल्लामा शिबली नोमानी ने लिखी है। किसी को पता है फरहान या मुकद्दस? अगर दोनों में से किसी को पता है तो आप
सर सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
शाबाश, वेरी गुड। एक फरहान का जवाब आया, एक मुकद्दस का।
हैं?
सीरतुन नबी, इन्होंने किताब लिखी थी सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये बुलंद पाया किताब थी, देख के तो नहीं बताया ना, बगैर देखे बताया। फरहान का भी एक पॉइंट हो गया और एक मुकद्दस का। ताहा और फातिमा ने अभी कुछ नहीं बताया है। एक और एमसीक्यूज़ है, ये बताइए हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिफ़ाक़त में, जिसका नाम लूँगी ना वो बताए।
जी पच्चीस बरस।
ओफो, आपने बता दिया, मैंने कहा जिसका नाम लूँगी वो बताएगा। चलें ठीक है मुकद्दस, पच्चीस बरस आपकी रिफ़ाक़त में साथ रही थी, पहली ज़ौजा थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और उनके साथ उन्होंने पच्चीस बरस गुजारे थे। उसके बाद हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का इंतकाल हो गया था बवजह बीमारी के। ठीक है, अच्छा आपके दो हो गए और एक फरहान का एक पॉइंट है। उसके बाद अब फरहान से ही और फरहान से ही ये ब्लैंक पूछ रही हूँ। ये बताइए कि वो कौन से सहाबी थे जिनके बेटे का नाम कैस था? उन सहाबी का नाम बताइए। फरहान, जिनके बेटे का नाम कैस था। बुक्स में नहीं देखना है, किसी चीज़ में नहीं, सिर्फ अपने दिमाग को खंगालिए। कैस जिनके बेटे का नाम था, उन सहाबी का क्या नाम था? फातिमा अकील आपको आता है? ताहा, मुकद्दस,
सर इबाद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा।
पूरा नाम बताइए।
इबादा रज़ी अल्लाह अन्हा।
हाँ, इबादा आपने आधा बताया, उनके वालिद का नाम बता दिया बिन इबादा, लेकिन उनका नाम नहीं बताया। पूरा नाम क्या था उनका? अपना नाम क्या था? बिन इबादा तो लगता है उनके नाम के साथ, लेकिन उनका नाम क्या था?
मुझे नहीं पता वो।
तैयारी कर रहे होंगे ना अभी, मिड टर्म की तैयारी नहीं कर रहे हैं आप लोग? पहले भी की होगी पढ़े। <clears throat> ये किसी का भी पॉइंट नहीं होगा। साद बिन इबादा, पूरी ईमानदारी के साथ बताना है, बुक्स में देखे बगैर। साद बिन इबादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो थे जिनके बेटे का नाम कैस था।
अच्छा ये ब्लैंक है, बहुत आसान सी ब्लैंक है। पहले मैं ये फातिमा अकील से पूछ रही हूँ। फातिमा अकील, अगर आपको बोनस प्लस पॉइंट्स लेने हैं, ये जवाब बताइए। एक और कोई नहीं बोलेगा, सिर्फ फातिमा से सवाल है ये। एक दफ़ा नजाशी के यहाँ से एक डैश आई। एक दफ़ा नजाशी के यहाँ से एक डैश आई, क्या आई थी? फातिमा अकील, ताहा, ढूंढते रहेंगे आपको नहीं मिलेगा। इतनी टाइम ढूंढने में निकालेंगे ना, उतने जहन पे जोर डालिए।
टीचर मैं बताऊं?
मुकद्दस जी।
टीचर सिफारत आई थी।
सिफारत, सिफारत, सिफारत किसे कहते हैं? चंद लोगों का एक ग्रुप आया था, सफ़ीर से निकला है सिफारत, ठीक है, सफ़ीर से निकला है सिफारत। चंद लोगों का एक ग्रुप आया था नजाशी के यहाँ से, उसे कहते हैं सिफारत। डैश में आएगा सिफारत। एक दफ़ा नजाशी के यहाँ से एक डैश आई, सिफारत आई। बिल्कुल सही जवाब है। मुझे लगा है बस ये दो ही पढ़ रहे हैं और दो बिल्कुल खामोश बैठे हुए हैं, उनको पता ही नहीं है कुछ, किताबें खोल के ही नहीं देखी है ना छुट्टियों में, पता नहीं क्या कर रहे हैं कि बुक खोल के देखें। सबक मैंने बता दिए थे कि किस किस का मिड टर्म में कौन कौन से चैप्टर आएंगे, उसको पढ़ा ही नहीं है इन्होंने। सिर्फ पढ़ भी लेना तो बहुत सारी चीज़ें हल हो जाती हैं, जब एम सी क्यूज़ भी हो जाते हैं, सवाल भी कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, सिर्फ पढ़ने पर सबक को पढ़े ही नहीं है। बुक्स वगैरह बैग वगैरह बंद करके पैक करके रखे हुए हैं, छुट्टियां एंजॉय कर रहे हैं। मैं ये नहीं कि पढ़ना है, इम्तिहान भी देना है, मस्ट है, इम्तिहान लाजमी होंगे, हंड्रेड परसेंट होंगे। एक दो बच्चे हैं, दो चार क्लास में, कुछ तो क्लासें ही नहीं ले रहे, उनको इतनी तौफीक भी नहीं हो रही, क्लासेस तो अटेंड कर लें कम से कम, वो इतनी तौफीक नहीं हो रही। छुट्टियां पूरे साल इतनी पड़ी हैं, इतनी पड़ी हैं, उन्होंने सब ज़ाया कर दी हैं, कुछ भी नहीं आता है लोगों को। एक दो बच्चे होते हैं जवाब दे रहे होते हैं, बाकी सब ऐसी गूंगे और बहरे बने बैठे हुए हैं, कुछ सुन रहे हैं, कुछ जवाब दे रहे हैं और कुछ अटेंड ही नहीं कर रहे हैं। मजाक समझा हुआ उन्होंने क्लासेस को। हम उनकी प्रैक्टिस करा रहे हैं, उनकी रिवीजन ले रहे हैं कि पेपर में जो आएगा उसकी रिवीजन हो जाएगी अच्छी तरह। अगली खाली जगह मैं बोल रही हूँ, वो कौन से सहाबी थे जिनके गुलाम की बाजार में गोश्त की दुकान थी? वो कौन से सहाबी थे जिनके गुलाम की, उनकी नहीं गुलाम।
टीचर मैं बताऊं?
एक मिनट भाई मुकद्दस, आप थोड़ा चुप करें, आप ही बताई जा रही हैं। फरहान बताइए उन सहाबी का नाम। बुक्स में नहीं देखना है, सोचना है, सोचना है, दिमाग से बस सोचिए। पढ़ा हुआ है सब, कोई नया नहीं है आप लोगों के लिए।
हाँ मुकद्दस आप बताएं।
टीचर अबू शुएब।
हाँ शाबाश। अबू शुएब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक सहाबी थे जिनके ग़ुलाम की बाज़ार में गोश्त की दुकान थी। अच्छा, नेक्स्ट खाली जगह, कुछ मुश्किल भी हैं इसमें खाली जगह, कुछ आसान भी हैं। वो कौन से सहाबी थे <clears throat> जिन्हें देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत से मुस्कुरा दिया करते थे? वो कौन से सहाबी थे? ताहा फात
हजरत उतबान बिन मालिक हजरत
मालिक।
हाँ सही है।
उतबान बिन मालिक।
उस्मान बिन मालिक।
और ये फरहान के साथ किसकी आवाज़ आ रही है बीच में? ताहा।
ये तहा ने मेरा जवाब रिपीट किया है।
ताहा सच सच बताइए, आपको पता था या ये देख के बताया है? फरहान
नहीं टीचर देख के नहीं बताया था।
चले आपका भी एक पॉइंट।
उन्होंने जल्दी बोल दिया।
अच्छा आपको आता था ये? बिल्कुल सही है, आपका भी एक पॉइंट हो गया और फरहान के टू पॉइंट्स हो गए।
जी टीचर।
दो जवाब दिए हैं फरहान ने, दो दिए हैं फरहान, एम आई राइट? सही हूँ ना मैं? दो ही जवाब दिए हैं आपके। मुकद्दस के तीन आए हैं, ताहा का एक आया, फातिमा का एक भी नहीं आया। ठीक है, अब नेक्स्ट ब्लैंक पूछ रही हूँ। ये तो इंतहाई आसान सवाल है और ये ताहा फातिमा आप दोनों बता के पॉइंट्स गेन कर सकते हैं। बहुत आसान सवाल है ये। ये बताइए कि ये जो आपका सबक है अखलाक नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो किस किताब से माखूज़ है? उस किताब का नाम जिससे ये सबक लिया गया है। फातिमा अकील।
सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
ओहो, फरहान आपसे थोड़ी पूछा था अभी, मैंने पहले मौका दिया था फातिमा अकील और ताहा।
टीचर ये बोलने का
ये फरहान ने जवाब दिया है, लेकिन मैंने फातिमा से सवाल पूछा था क्यों आसान था ये बहुत, ताहा और फातिमा को भी शायद आता था, लेकिन जवाब फरहान की तरफ से आया।
टीचर ये बोलने का मौका नहीं
अब फरहान के तीन पॉइंट्स हो गए, तीन नंबर हो गए और मुकद्दस के भी तीन हो गए। सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बहुत मशहूर किताब है, उसमें से ये सबक आपकी किताब में शामिल किया गया है। चले अभी ये भी बहुत आसान सवाल है और कई दफ़ा ये उर्दू में ब्लैंक में भी आ, आता रहा है। ये बताइए मुसाफा करना किसे कहते हैं?
बातचीत करना।
टीचर सलाम करने को सलाम करने को।
टीचर मिलना।
फरहान का रॉन्ग हो गया, मुकद्दस का राइट।
हाथ मिलाना।
मुकद्दस ने सही बताया है, हाथ मिलाना, सलाम करना नहीं है। फरहान आपने तो सलाम करना बोला है ना, गलत है। सलाम करना मुसाफा करना नहीं था।
नहीं नहीं टीचर
मुसा
टीचर मैंने तो बोला था मिलना।
मैंने बोला था
फातिमा
मैंने बोला था कि मिलना।
मिलना गलत है, मिलना भी गलत है, मिलना गलत है। और बाकी मुसाफा करना, जो हाथ मिलाना किसने बोला था? सब एक साथ बोल पड़े।
हाथ मिलाना किसने कहा था? वो सही जवाब है।
मुकद्दस ने बोला था मुकद्दस।
मुकद्दस ने सही जवाब दिया। मुकद्दस के हो गए चार नंबर, क्योंकि इन्होंने मुसाफा करना जो है हाथ मिलाने को कहते हैं। अच्छा अब एक बात भी जहन में नशीन कर लीजिएगा कि हो सकता है कि अभी तक की इत्तलात के मुताबिक जो है बोर्ड के जो एग्ज़ाम हैं वो एम सी क्यूज़ बेस होंगे, यानी कसीरुल इंतखाबी सवालात आएँगे आपके। वो किस तरह से आते हैं, हो सकता है उसमें ऑप्शंस दिए हुए हों, किसी में ऑप्शन नहीं भी दिए हुए हों, खाली जगह हों, किसी में ट्रू फॉल्स भी हो सकते हैं। इस तरह की जो छोटी छोटी चीज़ें ना, मैच the columns, ये भी हो सकते हैं। तो हर तरह के उसके अंदर ऐड करके वो एक ऐसा पेपर बना सकते हैं जो कम वक्त में हो जाए। और जैसे एक डेढ़ घंटे का सुनने में आ रहा है कि डेढ़ घंटे का पेपर होगा, एमसीक्यूज बेस होगा, तो हम उसकी भी तैयारी साथ साथ करते जा रहे हैं। ठीक है, राइट और रॉन्ग भी मैं पूछूँगी, सही गलत भी पूछूँगी, खाली जगह भी पूछूँगी और ऑप्शन वाले भी पूछूँगी, उसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं हम। ठीक है, और बोनस प्लस पॉइंट्स जो हैं वो इसलिए क्योंकि आपको पता है मेरा तरीक़ाकार क्या होता है कि जब कोई एग्ज़ाम आने वाले होते हैं उससे पहले अगर मैं कोई असाइनमेंट देती हूँ और वो पहले ही बार में कहने के करके आता है तो उसके भी bonus plus five points add हो जाते हैं, इंक्लूड हो जाते हैं रिजल्ट के अंदर उर्दू के। इसके अलावा अभी जब मैं कह रही हूँ कि आपके मिड टर्म जो है उर्दू के बाकी हैं, मिड टर्म होगा आपका स्कूल खुलने के बाद, तो उसमें बोनस ये पॉइंट्स जो मैं यहाँ पे सुन रही हूँ आपसे और मुझे जो फरफर जवाब दे रहा है और सही जवाब दे रहा है उसके प्लस फाइव पॉइंट्स या नंबर्स जो हैं मैं उसके इंक्लूड करूँगी उसके नंबर्स में जो वो हासिल करेगा। अगला जो है जी,
अच्छा टीचर मॉडल पेपर आ गया वो जो पुराना था ना सेक्शन बी सेक्शन सी वही होगा अब एमसीक्यूज बेस नहीं होगा पेपर।
अच्छा मॉडल पेपर आपने चेक कर लिया, देखा है? दिसंबर में हाँ बोल रहे थे आने का, आपने देखा है?
जी। आ गया आ गया।
यस टीचर आ गया।
तो उसी तरीके से जिस तरीके से पिछले साल से पिछले साल हुआ था।
जी बिल्कुल।
जी मिस उज़मा ने बताया।
अच्छा, मेरे नॉलेज में नहीं था ये, चलो ठीक है। बहरहाल जिस तरह से भी हो, मैं एमसीक्यू तो वैसे भी आती है ना पंद्रह नंबर की, पंद्रह नंबर का पहला सवाल तो एमसीक्यूज आती हैं, वो तो आएंगी ही ना उस तरीके से अगर होगा तो वो भी शामिल होंगी। बाकी सिक्सटी मार्क्स का जो है बी में हिस्सा बे और हिस्सा जीम, तफसीली और मुख्तसर सवालों का हिस्सा जो आता है वो भी उसी तरीके से आएगा। अभी जो है ऑनलाइन हम रिटन रिवीजन जो है वो नहीं ले सकते, तो इस वजह से हम ये छोटी छोटी चीज़ें पूछकर आपको उस तरफ रिवीजन की तरफ लेके जा रहे हैं कि आपको अंदाज़ा हो जाए कि हमने पेपर क्या बनाया है। कुछ चीज़ें पूछ रही हूँ ना मैं, जो वो समझ लें उसका अंदाज़ा लगा लें कि मिड टर्म का जो पेपर है टीचर ने कैसे बनाया, वो क्या पूछ रही हैं, किस तरह की वो सवालात कर रही हैं, उसमें सवाल ये कौन से आएंगे, एमसीक्यूज कौन सी आएंगी, ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो ऑनलाइन पूछी जा सकती हैं, उसकी तैयारी हो रही है रिवीजन की। आज पहला दिन है, बाकी चार दिन और बचेंगे, मंगल बुध जुमेरात जुम्मा चार दिन और रिवीजन होगा। ठीक है, आज पहला दिन है। जो आपके कांटेक्ट में है उनसे भी कहिए क्लास लीजिए, मिस रिवीजन ले रही हैं। अगला सवाल देखें, ये सवाल मैं सही गलत की सूरत में पूछ रही हूँ। मुझे बताइएगा कि ये जुमला जो मैंने पढ़ा है सही है या गलत है। हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला से हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक के बारे में पूछा।
सर सही है।
गलत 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 है गलत है गलत है।
सही है टीचर सही है। सही है टीचर।
एक मिनट दोनों चुप हैं।
टीचर सही है।
मुकद्दस सही कह रही हैं और फरहान कह रहे हैं गलत। किसने पूछा था?
गलत।
किसने पूछा था? फरहान आप गलत कह रहे हैं ना, आप बताएं किसने पूछा था? हज़रत हसन ने नहीं पूछा था फिर किस सही है, बिल, बिल्कुल सही जवाब है मुकद्दस, आप रॉन्ग हैं।
हजरत हुसैन हुसैन।
फरहान सही है, फरहान ने बिल्कुल सही कहा। ये मैंने जो जुमला बोला है ना, ये मैंने इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला के हवाले से पूछा, तो ये जुमला इसका मतलब है रॉन्ग था, क्योंकि इमाम हसन ने नहीं पूछे थे अखलाक के बारे में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक के बारे में पूछा था हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला ने, इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला ने। दोनों ही नवासे थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, तो हज़रत इमाम हुसैन ने पूछा था, इसलिए अगर हुसैन लिखा हो तो राइट होता, लेकिन ये रॉन्ग है। चलें अब आ जाए नेक्स्ट, एक और सही गलत पूछ रही हूँ। पहले ऐसा कीजिएगा, फरहान और मुकद्दस, फातिमा अकील को और ताहा को हम मौका देंगे, ठीक है? इनको नहीं आएगा तो फिर आप दोनों से पूछूंगी। ये बहुत आसान सा है, सही गलत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोस्तों में पाँव फैलाकर नहीं बैठते थे। फातिमा अकील और ताहा।
सही है सही है सही है।
नहीं बैठते गलत।
नहीं बैठते थे।
सही सही है सही है।
सब नहीं बोले, सिर्फ दो बच्चों का नाम लिया है मैंने, फातिमा अकील और ताहा।
सही है टीचर।
ये जुमला सही है या गलत?
टीचर सही है।
सही है, सही है, सही है।
सही है।
फातिमा अकील सही है।
टीचर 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 मैंने बोला था सही है, इन दोनों ने बोला था गलत है।
जी। फातिमा अकील ने कहा, मैंने फरहान आप आपका जब नाम लूं तो आप बोलेंगे, अभी मैंने कहा था आप नहीं बोलेंगे, ठीक है?
क्या हो गया फरहान, आपने तो बोला ही नहीं।
आप बीच में बोले आपको तो थोड़ी नंबर मिलेगा। फातिमा अकील ने क्या बोला था? सही है जुमला। इनका भी एक नंबर, दो नंबर हो गए। चलें अगला। अब मैं खाली जगह पूछ रही हूँ, मैं इसमें कोई ऑप्शन वगैरह नहीं है, खाली जगह है। ये बताइए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डैश में पेश दस्ती फरमाते, डैश में पेश दस्ती।
सर सलाम में, सलाम में।
सलाम में पेश दस्ती फरमाते, सही है। हम्म।
अच्छा ये बताएं, वो कौन से बदरी सहाबी थे? बदरी सहाबी कहते हैं जिन्होंने ग़ज़वा बदर में हिस्सा लिया था, उस जंग में शरीक हुए थे। वो कौन से बदरी सहाबी थे जो कि नाबीना थे?
टीचर इतबान बिन मलिक इतबान बिन मलिक।
सही है, अतबान बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अतबान बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सही है। अच्छा, ये बहुत आसान सवाल है, ताहा से, ताहा से सवाल है ये, और कोई नहीं बोलेगा, ठीक है? ताहा से सवाल है, बेगुनाह कैदी उम्मीद की खुशी में किसे कहा गया है? ताहा बेगुनाह कैदी सबक उम्मीद की खुशी में किन्हें कहा गया है?
मैं बताऊं टीचर?
एक मिनट रुकें, ताहा से सवाल है, मैं कह रही हूँ ताहा इतना सा भी नहीं सुनते, ये तो बहुत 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 आसान सवाल है।
मैं बताऊं?
नहीं पता नहीं ताहा आप सुन रहे हैं? अच्छा आवाज तो आई इनकी कि एक दो दफा बोले थे। फरहान बताएं।
हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम।
यूसुफ अलैहिस्सलाम।
हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम मुक़द्दस को भी आता होगा यकीनन, मुझे मालूम है। तो ये हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम थे जिन्हें बेगुनाह कैदी कहा गया है सबक उम्मीद की खुशी में। अंधेरे कुएं में सात तहखानों में बंद है, ये हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा है, इशारा था। अच्छा, सबक उम्मीद की खुशी जो है वो किस किताब से, कहाँ, किस किताब से माखूज़ है? किताब का नाम, सर सैयद का सबक है ये, उस किताब का नाम जिससे ये सबक लिया।
टीचर मिट्टी का दिया।
नहीं, गलत।
मिट्टी का दिया।
नहीं, मिट्टी का दिया नहीं था ये किताब जिससे ये सबक लिया गया है, उस किताब का नाम मिट्टी का दिया है ना, अफसाना है, पता है। और ये अफसाने में से तो मैं ये शुरू के सबक हैं जो अफसाने में से है ही नहीं, मज़ामीन में से हैं ये। उम्मीद की खुशी, नज़रिए पाकिस्तान, रिश्ता नाता, ये सब मज़ामीन हैं। सर सैयद की उस किताब का नाम बताएं जिससे ये उम्मीद की खुशी सबक लिया गया है। किसी को भी नहीं मालूम। मज़ामीन सर सैयद किताब है सर सैयद अहमद ख़ान की एक, मज़ामीन सर सैयद के नाम से। उस मज़ामीन सर सैयद की बुक में से ये मजमून शामिल किया गया है, उम्मीद की खुशी।
अच्छा ये भी आसान सवाल है। महद और लहद, इसके दोनों के मायने बताएँ।
मुझे पता है टीचर।
अच्छा पता है पता है, रुको।
सर महद गोद और लाहत कबर।
माँ नहीं, महद गोद, किसकी गोद?
यार। माँ की।
सर माँ की गोद माँ की गोद।
माँ की गोद महद और लाहद कहते हैं कब्र की गोद। ठीक है।
कबर।
ठीक है। एक खाली जगह डैश बताना है, डैश में क्या आएगा? देख नादान बेबस बच्चा डैश में सोता है।
गहवारे।
सर गहवारे गहवारे गहवारे।
गहवारे में सोता है, बिल्कुल ठीक। गहवारा किसे कहते हैं?
झूला।
सर झूले को।
झूला, झूले को, सही है। अच्छा ये बताइए, बहादुर शाह ज़फ़र ने सर सैयद अहमद ख़ान को दो खिताबात दिए थे, उन खिताबात का नाम क्या है?
मुझे पता है मुझे पता है।
एक मिनट रुकना है आप।
सर जवादुद्दौला आरिफ जंग जवादुद्दौला आरिफ जंग।
जवादुद्दौला।
दोनों को पता है, दोनों को पता है, सही है। जवादुद्दौला और आरिफ जंग के खिताब बहादुर शाह ज़फ़र ने, आखिरी मुगल बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र ने सर सैयद अहमद ख़ान को ये दो खिताबात से नवाजा था। ठीक है। सर सैयद अहमद ख़ान की कोई दो मशहूर किताबों के नाम बताएँ। ताहा ने मुझे मुझे लग रहा है बस छुट्टियाँ एंजॉय की हैं, बस कुछ भी जवाब नहीं दे रही है। और फातिमा आकिल तो बिल्कुल गायब ही हो गई।
टीचर मैं बताता हूँ।
हाँ। फरहान बताएँ दो किताबों के नाम।
असबाब बगावत हिंद।
जी।
असबाब एक तो ये है
दूसरी किताब।
और
मुकद्दस आप बताएँ दोनों किताबों के नाम। चार मशहूर।
सर सरकशी बजनवर भी है।
बजनवर नहीं होता, बज, बजनवर नहीं होता, ये है तारीख़ सरकशी बिजनौर। बिजनौर हिंदुस्तान का एक शहर है। ठीक है, तारीख सरकशी बिजनौर, एक है असबाब बगावत हिंद, एक है खुतबात अहमदिया और एक है आसार सनादीद। ये चार मशहूर किताबें सर सैयद अहमद ख़ान ने लिखी थीं। मज़ामीन सर सैयद भी है एक उनकी किताब। अच्छा। सर सैयद अहमद ख़ान ने एक मशहूर अखबार निकाला था। अपनी अदबी निकाला नहीं था, अदबी ज़िंदगी का आगाज़।
सैयदुल अखबार सैयदुल अखबार।
हाँ, एक अखबार से उन्होंने अपनी अदबी ज़िंदगी का आगाज़ किया था, उसमें वो लिखते थे, उसका नाम क्या है? सैयदुल अखबार, सही है। अच्छा, वो जो रिसाला निकाला था उसका नाम क्या था?
तहजीबुल अखलाक।
तहज़ीबुल अखलाक।
चलें ये बताएं सर सैयद अहमद खान पैदा किस सन में हुए?
Sir nineteen fourteen.
1857 1857
1914 मुकद्दस क्या हो गया? 1914 में 40 में पैदा हुए ना?
Eighteen
गलत। आपका भी गलत है फरहान।
18 1857।
No.
eighteen seventy seven.
No. तारीख पैदाइश सर सैयद अहमद खान की थी 1817। 1817 में पैदा हुए थे और वफ़ात उनकी हुई थी अट्ठारह सौ अट्ठानवे। 1898 में वफ़ात हुई थी और 1817 में वो पैदा हुए थे। चलें एक और जवाब, एक क्वेश्चन पूछ रही हूँ। ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली ने एक बहुत मशहूर किताब लिखी थी जो उनकी शोहरत का सबब भी बनी। उनको शोहरत ही इस किताब से मिली। ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली, उस किताब का नाम क्या था? ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली को शोहरत एक किताब की वजह से मिली थी। <clears throat> वो बहुत मशहूर किताब है, उस किताब का नाम क्या है? तो एक हिंट दे देती हूँ, इस्लाम के बारे में है वो किताब।
हयात हयात सादी।
उन्होंने वो अ, नहीं नहीं, नज्म लिखी थी, एक बहुत बड़ी नज्म थी ये, जिसका कुछ कुछ हिस्सा आपकी किताबों में भी शाया होता रहा है। बहुत बड़ी नज्म थी और किताब थी पूरी, उसमें शायरी की किताब थी, ठीक है। उसमें इस्लाम के मद जज़र, मद मदो जज़र इस्लाम उसका नाम था, मदो जज़र इस्लाम। इतनी मशहूर किताब थी वो जो उनकी शोहरत का भी सबब बनती। अच्छा, अल्ताफ़ हुसैन हाली की दो मशहूर किताबों के नाम बताएं। हाँ
टीचर हयात सादी।
नहीं नहीं, हाँ सही है, हयात सादी। और
एक और टीचर मुकदमा शायरी।
मुकदमा शेर व शायरी। आप देखकर जवाब दे रहे हैं मुझे लग रहा है। ताहा बुक खोली हुई है क्या?
नहीं नहीं टीचर, बुक तो मेरी घूमी हुई है, मेरे पास है ही नहीं बुक।
श्योर? बुक घुमी हुई है। <laughs> अच्छा, क्यों घुमा दी बुक को? पेपर अभी हुए नहीं है, बोर्ड के भी नहीं हुए।
टीचर वो मैं नहीं नहीं परसों परसों मैं देख रहा था ना तो मिली नहीं रही थी, तो आज मैं दोबारा लूंगा।
घर पे ही होगी, यहाँ पे स्कूल पे तो, स्कूल में तो नहीं है। मैंने तो हाँ ग्रेड टेन
नहीं नहीं स्कूल में नहीं है, मैंने परसों तैयारी की।
नाइन। अच्छा, तो भाई बहुत इम्तिहान अभी होने बाकी हैं। ठीक है। मुकदमा शेर व शायरी, हयात जावेद, हयात सादी, यादगार गालिब, ये इनकी मशहूर किताबों के नाम। अच्छा, अल्ताफ़ हुसैन हाली पैदा कहाँ हुए थे? किस शहर में पैदा हुए? हिंदुस्तान का ही शहर।
टीचर ये चैप्टर इंक्लूड नहीं है हमारे सिलेबस में।
ओह, एक तो ये आप लोगों के कुछ चैप्टर स्किप हो गए ना, टेन को पढ़ाया है मैंने तो, और टेन को पूछती हूँ ना मेरे जहन में रहता है कि उम्मीद की खुशी, और ये तीसरा है <coughs> कौमी हमदर्दी, <coughs> कौमी हमदर्दी नहीं है। ठीक है, ओके ओके।
नहीं है।
अच्छा ज़रा एक ये मैं एक जुमल दो जुमले हैं, एक ही जुमले, दो जुमले हैं छोटे हुए, इसका मुझे तशरीह समझाइएगा। अब देखती हूँ कौन अच्छी तशरीह समझाता है। देख नादान बेबस बच्चा गहवारे में सोता है, इसकी मुसीबत ज़दा माँ अपने धंधे में लगी हुई है और इस गहवारे की डोरी भी हिलाती जाती है, हाथ काम में और दिल बच्चे में है। उम्मीद की खुशी से लिया गया है, ये तो पता है ना। इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करें ये, इसकी तशरीह, जैसे अगर ये सेंटेंस आ जाता है आपका कि इस जुमले की तशरीह कीजिए, किस तरह करेंगे? देख नादान बेबस बच्चा गहवारे में सोता है, नादान बेबस बच्चा गहवारे में सोता है, इसकी मुसीबत ज़दा माँ अपने धंधे में लगी हुई है और इस गहवारे की डोरी हिलाती जाती है, हाथ।